Hello students, so this is our question. अब क्वेश्चन की लेंथ काफ़ी बड़ी थी तो मैंने इसको सिर्फ डायग्राम बना दिया है, ठीक है। क्वेश्चन जो है आपको मैं समझा देता हूँ। क्या बोला इसने कि ए पॉइंट से एक बलून जो है ऊपर उठता है, और जब ये बलून ऊपर उठता है तो यहाँ पर ए पॉइंट से डी डिस्टेंस दूर एक लड़की खड़ी है। तो जब ये बलून एच वन हाइट पर पहुँच जाता है तो ये जो लड़की के साथ जो है ये बलून कितना एंगल बना रहा है, 45 डिग्री। मगर 45 डिग्री किसके साथ बना रहा है, वो वर्टिकल के साथ। तो ये वर्टिकल ये वाला होता है बेटा, तो ये वाला एंगल आपको 45 दिया हुआ है, ठीक है, समझ में आई बात। अब क्या बोला है कि लड़की जो है फर्दर 2.464 डी डिस्टेंस आगे चली जाती है सी पॉइंट पर। तो इतने टाइम में क्या हुआ, ये बलून एच टू हाइट और ऊपर पहुँच गया। तो इस केस में ये जो बलून है इसके साथ कितना एंगल बना रहा है, वर्टिकल के साथ 30 डिग्री। तो ये वाला एंगल थर्टी, 30 डिग्री दिया हुआ है। अब देखो इसमें फिजिक्स तो कहीं है ही नहीं, इसमें मैथ्स है। एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री आपने क्लास टेन में पढ़ा होगा। तो सीधी सी बात है, पहले ये छोटा सा ट्रायंगल लेंगे, फिर ये बड़ा सा ट्रायंगल लेंगे, ठीक है। अब ये छोटा ट्रायंगल लेंगे तो बेटा अगर ये 45 है तो ये वाला 45 होगा ही होगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस ट्रायंगल में लगा दो टेन फोर्टी फाइव, ये छोटा वाला ट्रायंगल है तो फर्स्ट ट्रायंगल में लगा दो टेन फोर्टी फाइव। तो टेन फोर्टी फाइव कितना होता है बेटा, टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस। तो परपेंडिकुलर कितना है आपका एच वन और बेस कितना है अपना डी डिस्टेंस, ठीक है। तो टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, तो ये हो जाएगा H one divide by D. तो एच वन की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से, डी डिस्टेंस। एक तो खत्म हो गया। अब दूसरा ट्रायंगल ये वाला ले लो, बड़ा वाला, इस दूसरे ट्रायंगल में लगाओ, ये दूसरा ट्रायंगल पूरा का पूरा ट्रायंगल है। तो ये अगर थर्टी है तो बेटा ये सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो इसमें भी लगा दो टेन थीटा, तो ये हो जाएगा tan sixty is equal to कितना, परपेंडिकुलर बाई बेस। तो परपेंडिकुलर कितना है अपना H one plus H two, और बेस कितना है अपना D plus two point four six four D, ठीक है। अब टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री, तो इसको लिख दो वन बाई रूट थ्री, और एच वन कितना दिया है हमको डी, तो इसको लिख दो यहाँ पर डी प्लस एच टू, और ये हो जाएगा D plus two point four six four D, यानी ये कितना हो गया आपका three point four six four D. इसको इधर लेके आ जाओ तो three point four six four D divide by root three is equal to D plus H two. अब यहाँ पर सारा खेल कैलकुलेशन का है, सीधी सी बात है, रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, जब इसका आप डिवाइड करोगे थ्री पॉइंट फोर सिक्स फोर और वन पॉइंट सेवन थ्री टू का, तो आपको क्या मिलने वाला है बेटा, लगभग ये आंसर आता है आपका टू पॉइंट जीरो जीरो जीरो, उसके बाद कोई नंबर आता है वो मुझे भी याद नहीं है, ठीक है। तो टू पॉइंट जीरो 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 तीन डिजिट तक लेंगे तो इसको मैं टू ही बोल सकता हूँ सिंपल। तो ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा डी, और इधर साइड में दिया हुआ है डी प्लस एच टू, तो डी इधर लेके आ जाओ तो two D minus D is equal to H two, तो एच टू भी क्या आ गया बेटा आपका answer, D is the correct answer, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ठीक है।